Hello friends, welcome to study news. तो CSIR के central mechanical engineering research institute के ने हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े solar tree को डेवलप किया है और इसे पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में अपने CSIR के कॉलोनी में स्थापित किया है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे एक solar tree क्या होता है और solar tree की खासियत क्या होती है। सो लेट्स स्टार्ट. तो solar tree बेसिकली एक मेटल का बना हुआ पेड़ जैसा लगने वाला एक स्ट्रक्चर होता है, जिस पर शाखाओं पर सोलर पैनल लगे होते हैं और फिर सोलर पैनल से एनर्जी प्रोड्यूस की जाती है solar power के द्वारा। जो central mechanical engineering research institute CMERI ने solar tree लगाया है, इसमें टोटल 35 पैनल्स लगे हैं। अब CSIR की बात करते हैं, इसका फुल फॉर्म है the council of scientific and industrial research. इसे 1942 में गवर्नमेंट ऑफ India ने स्थापित किया था। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो भारत की सबसे बड़ी रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। भारत में ही इनके लगभग 40 लेबोरेटरीज़ और इंस्टीट्यूट्स हैं और इतने ही लगभग 40 आउटरीच सेंटर्स भी हैं। इनके रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए फंड दिया जाता है हमारे ministry of science and technology के द्वारा। CSIR की मेन रिसर्च और डेवलपमेंट में aerospace engineering, structural engineering, ocean science, life science, chemical, mining, food, petroleum, leather और एनवायरमेंटल साइंस है। एक solar tree लगाने से क्या फ़ायदा हो सकता है? देखिए, सोलर पैनल जगह घेरते हैं। अगर उन्हें ज़मीन पर लगाए जाएं या किसी सेटअप में लगाए जाएं तो वो बहुत सारी ज़मीन एक्वायर करेंगे और उतनी ज़मीन सिर्फ सोलर पैनल के लिए वेस्ट होगी। जबकि एक solar tree में एक छोटी सी जगह पर भी solar tree के ब्रांचेस पे पैनल्स ढेर सारे लगाए जा सकते हैं और ज़मीन कम एक्वायर होता है और इससे लागत भी कम लगती है। जो CSIR ने solar tree लगाई है, इसकी कीमत लगभग साढ़े सात लाख रुपए पड़ी है। अब solar tree के फीचर्स की बात करें तो solar tree की स्थापित क्षमता लगभग 12 किलोवाट से अधिक होती है और ये लगभग 12,000 से 14,000 एनुअली क्लीन और ग्रीन पावर जनरेट कर लेता है और इसके द्वारा रियल टाइम बेसिस पे आप एनर्जी जनरेशन डाटा भी इकट्ठा कर सकते हैं। और ये फॉसिल फ्यूल एनर्जी के द्वारा प्रोड्यूस होने वाली 10 से 12 टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को भी बचाता है। सोलर पैनल्स की निगरानी आप सीसीटीवी कैमरे और सेंसर के द्वारा भी आसानी से कर सकते हैं। इसी के तहत प्रधानमंत्री कुसुम योजना के बारे में भी आपको जानना चाहिए। Recently ministry of new and renewable energy MNRE देश में सोलर पंप और ग्रिड से जुड़े सौर एवं अन्य नवीकरणीय बिजली संयंत्रों की स्थापना के लिए किसानों के लिए प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान pm kusum योजना शुरू की है। इस योजना का लक्ष्य 2022 तक सौर और अन्य नवीकरणीय क्षमता को 25,750 मेगावाट तक जोड़ना है। इस योजना के तहत तीन कंपोनेंट्स हैं, जिसमें पहला है 10,000 मेगावाट तक डिसेंट्रलाइज्ड ग्राउंड माउंटेड ग्रिड को कनेक्ट करना है रिन्यूएबल power plant से। ग्राउंड माउंटेड का मतलब जो बड़े से एरिया में ग्राउंड्स पर सोलर पैनल लगाए जाते हैं। दूसरा कंपोनेंट है साढ़े सात हॉर्स पावर की व्यक्तिगत पंप क्षमता के साढ़े सत्रह lakh stand alone solar energy से चलने वाले पंपों की स्थापना करना। और थर्ड कंपोनेंट है दस लाख ग्रिड को सोलराइज्ड करना है। कुसुम योजना की मदद से किसान अपनी भूमि पर सोलर पैनल लगाकर बिजली का उपयोग खेती के लिए कर सकते हैं। केंद्र सरकार ने इस योजना के तहत 2022 तक देश भर में तीन करोड़ सिंचाई पंप को बिजली, डीजल की जगह सौर ऊर्जा से चलाने का लक्ष्य रखा गया है। किसानों को कुसुम योजना के तहत सोलर पंप की कुल लागत का सिर्फ 10 परसेंट ही खर्च करना होगा। अगर बात करें सबसे पहले solar tree की, तो ये उन्नीस में लगाई गई थी ग्लिसडर्फ ऑस्ट्रिया में, जिसकी क्षमता सात किलोवाट की थी। Solar tree काफ़ी फ़ायदेमंद हैं। ये पब्लिक एरिया, स्कूल्स, यूनिवर्सिटी और सिंपल स्थानों पर भी आसानी से लगाए जा सकते हैं। सो, तो ये थी जानकारी solar tree ke bare me। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.